मैं जो खबर बताने जा रहा हूं वो रोज आपने सुना होगा, लेकिन आपका ध्यान ही नहीं गया होगा। दरअसल ये खबर नहीं है, ये ईवीएम से भी खतरनाक है। अंग्रेजों ने इसी पॉलिसी के तहत भारत पर राज किया था और आज भी बीजेपी शासित राज्यों में या कांग्रेस ने भी ऐसा किया होगा, लेकिन दलित पिछड़े आदिवासी क्यों नहीं कर पाए या जानते ही नहीं है। इसी पॉलिसी के तहत सीटें जीती जाती है। ईवीएम से भी खतरनाक है भाई साहब। सोचिए 300 सीट है बीजेपी की, यूपी में 80 सीटें हैं। अगर 80 सीटें घट जाए तो, 70 घट जाए तो, 50 घट जाए तो बीजेपी सरकार नहीं बना पाएगी। आप सोच रहे होंगे कि ये कौन सा फॉर्मूला है। ये वो फॉर्मूला है जिससे अंग्रेजों ने इस देश पर राज किया, ये वो फॉर्मूला है जिससे चुनाव जीता जाता है, और ये वो फॉर्मूला है अगर कोई ईवीएम भी बदलेगा, ईवीएम ही भी गड़बड़ी करेगा तो भी यही फॉर्मूला लगाना होगा। आप आज रोज आपके नज़रों से गुजरता होगा, लेकिन आप इस पर जब जानकारी जुटाएंगे तब आपको अचंभा होगा। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. यूपी में अखिलेश यादव की सरकार थी। पुण्य प्रसून वाजपेयी जैसे तमाम सवर्ण पत्रकारों ने एक बड़ा आरोप लगाया कि यूपी में चौवन एसडीएम जो हैं वो यादव हैं। ये झूठ था, दस भी नहीं था, दस या बारह था। सोचिए दस या बारह था कहां, जिसमें जिले कितने हैं? यूपी में पचहत्तर जिले हैं, वहां दस से बारह एसडीएम था, लेकिन खबर चलाई गई कि चौवन एसडीएम है। और जो उत्तर प्रदेश जो आयोग है, जहां से नौकरियों की वैकेंसी आती है, वहां जाके यादव आयोग लिख दिया गया। किसी का ध्यान नहीं गया, बहुत बवाल कटा, सरकार चली गई, सच्चाई थी ही नहीं। अगर ये चौदह चौवन एसडीएम होता तो समाजवादी पार्टी चुनाव नहीं हारती और बीजेपी वहां पचहत्तर सीटें नहीं जीतती दो हज़ार चौदह में। क्यों बता रहा हूं ये सुनिए और पता कीजिए अपने अपने राज्यों में। लेकिन पहले आपको ले चलता हूं फ्लैशबैक में। आप बताइए भारत की आबादी कितनी थी जब देश आजाद हुआ था, और कितने अंग्रेज अफसर होंगे यहां, और कितने अंग्रेज फौजी थे, और वो कैसे राज करते थे। वो सारे बड़े पदों पर बैठे हुए थे। डीएम कलेक्टर का कंसेप्ट भी वही लेकर आए और उन्होंने इस देश पर राज किया। क्या आज भी वही हो रहा है? मेरे पास एक यूपी का आंकड़ा है। यूपी में पचहत्तर जिले हैं जहां दस डीएम जो हैं वो ओबीसी जातियों से हैं। दस डीएम ओबीसी है जिसमें कुशवाहा नहीं है और यादव नहीं है। ये वो कम्युनिटी है जो बीजेपी को वोट नहीं करती अमूमन।
यहाँ जो एक जाट है और एक गुर्जर डीएम है, बाकी हो सकता है ओबीसी के कुछ में से कुर्मी समाज से हो या कोई और जाति हो। वहीं एससी एसटी के मात्र 10 डीएम है। कितने हो गए? 20, 20 जिला। अब बचे कितने 75 में से? 21 डीएम जो हैं वो ठाकुर साहब हैं, यानी मुख्यमंत्री जी के स्वजातीय हैं। वो मुख्यमंत्री जी जो कह चुके हैं कि हाँ मैं क्षत्रिय हूं और मुझे इस पर गर्व है। और 20 जो है वो ब्राह्मण समाज के हैं, मतलब 41 डीएम। अब डीएम कितना कम पावर वाला होता है, ज्यादा पावर वाला होता है, आप जान ही सकते हैं। लेकिन ये तो एक बानगी है, इससे नीचे भी स्तर पर प्लानिंग की जाती है। प्लानिंग होती है थाना प्रभारी तक, हर थाने का एसएचओ कौन होगा, सर्वे करना चाहिए इस देश के लोगों को। जहां जहां कांग्रेस बीजेपी की सरकारें हैं सर्वे होना चाहिए बाकायदा। अब कांग्रेस तो ज्यादा जगह रही नहीं, जहां जहां कम से कम बीजेपी है वहां सर्वे कर लीजिए। जो लोग हम जैसे लोगों को जातिवाद कहते हैं ना, उनको असली जातिवाद यहां पता चलेगा। ये होता है सिस्टम पर कंट्रोल। साहब, कहा जाता है ना कि जिस राज्य में कोई मुख्यमंत्री है वहां लोकसभा का चुनाव या विधानसभा का चुनाव उसके लिए जीतना आसान होता है। लेकिन ये सब अखिलेश यादव नहीं कर पाए, मायावती नहीं कर पाई, लालू यादव नहीं कर पाए। इस देश में चुनाव आयोग ने लालू यादव को चुनाव हराया। सोचिए, इस देश में सबसे ईमानदार चुनाव आयोग का नाम लिया गया, इस ब्राह्मणवादी मीडिया ने फैलाया, मनुवादी मीडिया ने, टीएन शेषन। कोई ईमानदार ईमानदार नहीं था, लालू यादव के पीछे पड़ा हुआ था। चुनाव आयोग जैसे चल रहा था वैसे ही चल रहा है। वो तभी ईमानदार हो जाता है, जेम्स लिंगदोह ईमानदार हो गया जब जेएनयू में चुनाव इरप्ट करना था। मायावती जी जब मुख्यमंत्री थी और शानदार काम किया, बहुजन आंदोलन को चलाया, अस्पताल स्कूल बनवाए, जिले बनवाए, डीएम बनवाए, एक से एक बड़े बड़े काम गरीब शोषित वंचितों के लिए, एक्सप्रेसवे बनवाया। आजकल जो खेल हो रहा है सोचिए, वो सारे काम किए। अखिलेश यादव ने भी काम किए, ये काम नहीं कर पाए क्योंकि इनको पता ही नहीं था। आप बताइए, मायावती की सरकार में सेक्रेटरी लेवल शशांक शेखर कौन थे? यही काम हेमंत सोरेन नहीं कर पा रहे हैं, यही काम लालू यादव नहीं कर पाए, और यही काम में नीतीश कुमार के जो एक अधिकारी हैं वो उनका मिट्टी पलीत करने पर लगे हैं। सिस्टम यही ओबीसी के मुख्यमंत्री, सोचिए यही राहुल गांधी कह रहा है। ये पिछले पांच साल से जो दिलीप मंडल ने बहस छेड़ी है, उसके बाद तमाम एससी एसटी ओबीसी के लोगों ने, सोचिए आपके कै-, 90 कैबिनेट सेक्रेटरी में 3 ओबीसी हैं, उनकी भी औकात नहीं है। और डाइवर्सिटी सोचिए, गिरीश चंद्र मुर्मू आदिवासी समाज से सीएजी में कैसे वहां से रिपोर्ट आ रही है। ये होता है कंट्रोल।
चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक जब एक ही तरह के लोग होंगे, जब डीएम, एसपी और थाना प्रभारी कंट्रोल होगा, तो किसी को मजाल है कि परिंदा पर मार ले। अब बताइए, 80 सीट है यूपी में, 41 अधिकारी सवर्ण समाज से हैं। कुछ अंदाजा है आपको? कहीं कहीं एक जिला में दो लोकसभा की भी सीटें होती हैं। तो आप अंदाजा लगाइए, 75 जिलों का ये हाल है और इस मॉडल पर किसी का ध्यान नहीं गया। दरअसल यही है नीति, जो नीति कहिए, इस पर कभी दलित पिछड़े आदिवासी मुख्यमंत्रियों ने काम नहीं किया, उस तरह के उन्होंने मामले नहीं उठाए। और सोचिए, चौवन एसडीएम कह के चुनाव हार गई सपा। ये देश को सबके सामने, ये तो फैक्ट है, ये रखना चाहिए लोगों को कि किस जाति के कितने अधिकारी हैं। और हमें मत उलझाइए, सबको नफा नुकसान पता है। तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये वो फॉर्मूला है जिससे चुनाव जीता जाता है, जीतते आ रहे, जिससे अंग्रेजों ने राज किया अपने अधिकारी के दम पर, जिससे ये देश चल रहा है। आपको ऐसे ही लगता है इनकम टैक्स के जो रिटायर ईडीजी मिश्रा जी, संजय मिश्रा, उनको इसी वजह से तीन तीन बार एक्सटेंशन दिया गया। रिटायर आदमी को रोज नौकरी बढ़ाया गया। नृपेंद्र मिश्रा को संसद से कानून बनाकर उनको सत्ता में रखा गया। और एक दो नहीं, तमाम बड़े पदों पर सीडीएस बिपिन रावत साहब अब नहीं रहे, उनको रिटायरमेंट के बाद बड़ा पद दिया गया। यही काम दलित पिछड़ा आदिवासी मुख्यमंत्री नहीं कर पाता है, वो तो अपने डीएम का पोस्टिंग नहीं करा सकता है, डीएम नहीं बनाता है। ऐसे चलता है सिस्टम। एक अभी बिहार में एक मंत्री और अधिकारी की आपने नोकझोंक सुनी होगी, तो नीतीश कुमार के यहाँ देख लीजिए, सवर्ण समाज के लोग सारे मंत्रालयों में वहाँ लोग कानाफूसी सिखाते हैं, कहते हैं कि नीतीश कुमार आरजेडी जेडीयू का एमडी भट्ठा बैठ जाएगा। तो योगी जी का ये है, योगी जी जहाँ मुख्यमंत्री हैं वहाँ पचहत्तर जिले हैं, वहाँ इक्कीस डीएम जो हैं वो ठाकुर समाज से हैं, उनके स्वजाति हैं, बीस डीएम ब्राह्मण समाज से हैं। दिलीप मंडल ने पोस्ट लिखा है और इस फॉर्मूले पर 2024 का चुनाव लड़ा जाएगा। अब आप लोग की जिम्मेदारी है कि जिन जिन राज्यों में आप हैं, बीजेपी सरकार में हैं, वहां पता कीजिए कि जितने थाने हैं उसमें किस जाति के थाना प्रभारी हैं। एकदम आप आरटीआई लगाइए, पता चल जाएगा।
इसी तरह से जज रखे जाते हैं, इसी तरह से डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर भर्ती किए जाते हैं। इसी तरह से मीडिया में सोचिए, सारे मीडिया के सवर्ण पत्रकार आरक्षण विरोधी हैं। पहले वो आरक्षण विरोधी थे, वो मेरिट की बात करते थे। कब तक? जब तक सिर्फ आरक्षण एससी एसटी ओबीसी को था, शैक्षणिक आधार पे, सामाजिक आधार पे और अनटचेबिलिटी के आधार पे, तब तक उनको मेरिट की चिंता सता रही थी। आरक्षण वालों में मेरिट नहीं होती है, मेरिट का हनन है। और जैसे इकोनॉमी वीकर सेक्शन के आधार पर सवर्णों को आरक्षण मिला, इनका मेरिट तेल लेने चला गया। अब ये मेरिट की दुहाई देना भूल गए। इसका मतलब है कि ये मेरिट के पक्षधर नहीं थे, ये आरक्षण के खिलाफ नहीं है, एससी एसटी ओबीसी के आरक्षण के खिलाफ है। उसी तरह से अभी सारे ब्राह्मण समाज से हों या सवर्ण समाज से हो, सारे पत्रकार ओबीसी महिला आरक्षण में ओबीसी महिला, एससी एसटी महिला के अधिकारों का विरोध कर रहे हैं। जब महिला पिछड़ी हैं सवर्ण समाज की, तो उन महिलाओं का क्या होगा जिस जाति के पुरुष ही पिछड़े हैं? अभी कोई बोलने वाला नहीं है, आपके पास टीवी नहीं है, अखबार नहीं है, कोई बहस नहीं, एक shambhu कितना बोलेगा। इसलिए बोलना सीखिए, लड़ना सीखिए, लिखना सीखिए। ये अपने जात का थाना प्रभारी, अपने जात का डीएमएसपी ऐसी नहीं बनाया जाता है, सब प्लानिंग के तहत होता है। और ईवीएम तो छोटा मुद्दा है, ईवीएम भी वही मैनेज कर पाएगा, ईवीएम भी अदला बदली वही कर पाएगा जो आजकल विपक्षी नेता कह रहे हैं। तो पता कीजिए जिन जिन राज्यों में बीजेपी है या कांग्रेस या किसी भी दल है, वहां पता कीजिए कि किस जात के कितने अधिकारी हैं। ये आज भी दलित, पिछड़ा, आदिवासी जो लोग एक एक बार सीएम बने वो ये नहीं कर पाए और इसलिए वो अपनी सत्ता गंवा चुके हैं। ये है असली फॉर्मूला। जाति अब गांव में नहीं है, जाति अब पावर सिस्टम में है, वहां वैसे काम करती है। यही बात मैंने लोगों को समझाया और कहा कि मीडिया बिकती नहीं है, आप नहीं खरीद सकते हैं। किसी गैर सवर्ण सीएम की हैसियत नहीं कि मीडिया खरीद ले, पीएम की हैसियत नहीं कि मीडिया खरीद ले। मनमोहन सिंह नहीं खरीद पाए, लालू यादव नहीं खरीद पाए, नीतीश नहीं खरीद पाए, मायावती जी नहीं खरीद पाई, हेमंत सोरेन नहीं खरीद पाए, खाल उधेड़ के रख देते हैं। और बीजेपी ने खरीदा नहीं है, आरएसएस ने खरीदा नहीं है। सवर्ण समाज की वैचारिक सहमति आरएसएस के साथ और बीजेपी के साथ। जैसे मैं खुद कह रहा हूं, मेरी सामाजिक सहमति एससी एसटी ओबीसी की है, साथ है।
गरीबों के साथ है, दलित पिछड़े आदिवासियों के साथ है, अल्पसंख्यक समाज के साथ है, क्योंकि मैं उसी समाज में पैदा हुआ। तो उसी तरह से जो सवर्ण समाज के पत्रकार हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, जज हैं, प्रोफेसर हैं, डॉक्टर, इंजीनियर हैं, उनकी वैचारिक सहमति उनकी समाज के साथ है, उनकी कम्युनिटी के साथ है, उनके सीएम पीएम के साथ है। लेकिन दोनों में फर्क है। मेरी लड़ाई वर्चस्ववाद के खिलाफ है, गैर बराबरी के खिलाफ है, भेदभाव के खिलाफ है, इसलिए मैं इस समाज के साथ हूं, क्योंकि ये पीड़ित है। जिस दिन ये गड़बड़ी करेगा उस दिन भी मैं बोलूंगा। लेकिन उधर की लड़ाई जो है वो अपने हेरारकी को, अपने गैर बराबर जो उनके लाभ के पद हैं, जो मोनोपोली है, उसको बनाए रखने की है। ये फर्क है और इसको आपको बोलना पड़ेगा। यही सच्चाई है इस देश की। जो ये राजा बोल रहा है, जो उदयनिधि बोल रहा है, जो स्वामी प्रसाद मौर्य बोल रहा है, जो राजेंद्र पाल गौतम बोल रहा है, चाहे वो कल्चरल हेजमनी हो, सोशल हेजमनी हो या कास्ट हेजमनी हो, जब तक नहीं बोलेंगे, डिस्कोर्स नहीं करेंगे, हो सकता है आपको तकलीफें हो, जेल जाना पड़े। अगर फूले पेरियार अंबेडकर डर गए होते तो, संत तुकाराम डर गए होते तो, बाबा साहब डर गए होते तो, जगदेव बाबू डर गए होते तो, रामस्वरूप वर्मा डर गए होते तो, संत गाडगे डर गए होते तो, एंकली डर गए होते तो, क्या कर रहे होते हम लोग आज? लोग नाले में गटर साफ कर रहे होते। हमारी सामाजिक जिम्मेदारी है और ये संविधान हमें अधिकार देता है। और ये संविधान इसीलिए इस तरह का है कि जो गैर बराबरी है, जो जातिवाद है, जो मनुवाद है, ब्राह्मणवाद है, जो महिलाओं के साथ अत्याचार है। सोचिए, ये तमाम सवर्ण पत्रकार कह रहे हैं कि महिलाएं पिछड़ी हुई हैं। सही बात है, पिछड़ी हुई हैं, लेकिन सोचिए जब सवर्ण समाज की महिलाएं पिछड़ी हुई हैं तो उस समाज की महिलाओं की क्या दशा होगी जिसका पुरुष पिछड़ा हुआ है, लेकिन उसको आरक्षण नहीं चाहिए। तो इस बार ये सेटिंग और ये लगातार चल रही है, इस पर कोई डिस्कोर्स नहीं होता था, इसलिए मैंने, आप लोग सहमत है असहमत है, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। अगर आप पत्रकार हैं, अगर आप आम आदमी हैं, तो आपके अपने विचार रखने का भी अधिकार है।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।